एक बढ़ई था, वह लकड़ी के घर बनाने का काम कई सालों से करता था और उसके बनाए घर बहुत मज़बूत और खूबसूरत होते थे। एक दिन वह अपने मालिक के पास गया और कहा कि मैं बहुत सालों से काम कर रहा हूँ, अब मैं रिटायर होना चाहता हूँ कि मैं अपने पत्नी और बच्चों और नाती पोतों के साथ समय बिता सकूँ। मालिक यह जानकर बहुत दुखी हुआ कि उसका एक अच्छा कारीगर उसे छोड़कर जा रहा है। फिर भी उसने कारीगर से कहा कि बस एक आखिरी घर बना दो। कारीगर मान गया और उसने अपना काम प्रारंभ किया, परंतु उसका मन न होने के कारण उसने लकड़ी भी हल्की लगाई और फिनिशिंग पर भी बहुत ज़्यादा ध्यान नहीं दिया। बस किसी तरह काम खत्म हो, इसके कारण जल्दी जल्दी बना दिया। आखिरी दिन चाबी देने के लिए उसने मालिक को बुलाया। मालिक ने पूरा घर देखा, फिर दरवाजे के बाहर निकला। दरवाज़ा बंद करके उसने चाबी कारीगर को देते हुए कहा, यह घर मैंने तुम्हारे लिए बनवाया था। यह मेरी तरफ़ से तुम्हारे लिए तोहफा है। यह कैसा तोहफा, यह कैसी शर्म की बात है कि इतने अच्छे बढ़ई का घर ऐसा? कारीगर ने सोचा, अगर मैं जानता कि यह मेरा घर है तो मैं उसे बहुत सुंदर बनाता, परंतु अफसोस ऐसा न हो सका। यह हमारे साथ भी है दोस्तों, हम अपनी ज़िंदगी को ऐसे जीते हैं जैसे ये हमारी नहीं है। गलत आदतें, गलत संगति और गलत काम। फिर जब हम अपने अंत तक पहुँचते हैं, तब तक बहुत देर हो जाती है। इसलिए आप अपने आप के लिए एक बढ़ई हैं, अपनी ज़िंदगी को सुंदर बनाएँ। यह याद रखिए दोस्तों कि आपका कल का जीवन और जीने का रवैया आपके आज को बनाता है और आपके आज जीने का रवैया आपके कल को बनाएगा। इसलिए आपको अपना कल कैसा चाहिए वैसा व्यवहार और बर्ताव लोगों से कीजिए।